और वहीं इस बीच एक बहुत एहम खबर आ रही है नेपाल की राजधानी काठवंडू से इमिग्रेशन डिपार्टमेंट ने दरसल 22 चीनी नागरिकों को गिरफतार किया है संदिक गतिविद्यों के बाद कुश्टाच के लिए इने गिरफतार किया गया है ये स्टेट्मेंट सामने आया है नेपाल के इमिग्रेशन डिपार्टमेंट का सभी पर अवैद गतिविद्यों में शामिल होने का आरोप है इस खबर से जोड़ी तमाम एहम तस्वीरें इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं इमिग्रेशन डिपार्टमेंट ने दरसल चीन के 22 नागरिकों को गिरफतार किया है काटमांडू से ये बड़ी खबर आ रही है और इन सभी पर ये शक है ये आरोप है कि ये अवैद गतिविद्यों में संदिक गतिविद्यों में लिप थे जिसके बाद इमिग्रेशन डिपार्टमेंट की तरफ से ये कारवाई की गई है मनीश जहां हमारे समादाता इस वक्त हमारे साथ लाइव मौझूद है मनीश क्या जानकारी मिल पा रही है एक साथ चीन के 22 नागरिकों के खिलाफ ये जो कारवाई हुई है इसकी वज़े क्या है जो 22 चाइनीज नागरिक जिनको गिरिफतार किया गया है उनकी पासपोर्ट की तस्वीरें उनके मोबाईल की तस्वीरें और अभी उनसे पूछताच की जा रही है आखिर इमिग्रेशन डिपार्टमेंट को क्यों उन पर सक्वा अभी फिलाल आधिकारिक बयान यही जारी किया गया है कि वो लोग गैर कानूनी गतिवीदी में शामिल थे क्या वो नेपाल के खिलाब कोई कारवाई में कर रहे थे या नेपाल में किस तरह की गैर कानूनी गतिवीदी में शामिल थे इसकी डिटेल हमें बाद में पता चलेगी लेकिन ये एक बहुत बड़ा ग्लोबल मैसेज है कि नेपाल में एक अरसे के बाद चीनी कारवाई पर अंकुष लगाने के लिए पहला कदम हुआ है जब चीनी नागरिक, 22 चीनी नागरिकों को, तो कि जो हाल स्रिलंका में आप दे वीडियो पर अंकुष लगाने का मैसेज नहीं है, बलकि दुनिया को मैसेज है कि नेपाल चीन से आजाद होने की अपनी पूरी ताकत को मजबूती के साथ दुनिया को दिखा रहा है, जी, बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया अमनीश, और इसलिए ये खबर जो हर लिह से अहम हो जाती है कि ये चाइनीज नागरिक हैं और ये पकड़े गए हैं नेपाल के अंदर, और नेपाल ने हेमत दिखाई है कि 22 चीनी नागरिकों को किया है गिरफतार, उनके खिलाफ तमाम ऐसे सबूत मिले हैं जो ये साफ इशारा कर रहे हैं कि वो संदिक गतिविदि सब्सक्रांब